नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, आखिरकार पता चल ही गया है कि शी जिनपिंग यानी चीन के राष्ट्रपति के लिए रणनीति बना कौन रहा है। दरअसल मैंने आपको कई वीडियो में बताया था कि जो भी व्यक्ति इस समय चाइना की रणनीति बना रहा है वो वाकई में चाइना के लिए बहुत बड़ा खुद खतरा है, क्योंकि चीन की हर रणनीति पिछले पंद्रह दिनों में उल्टी पड़ रही है और चीन फंसता जा रहा है। इस तरह की एक रेत होती है ना फिसलने वाली, जिसमें जितना उछलते हैं उतना ही फिसलते हैं, अंदर तक जाते हैं। चीन की वही हालत बने हुए हैं और चीन को उससे निकलने का कोई रास्ता नहीं दिख रहा। पहले उसने दक्षिण चीन सागर में अमेरिका को छेड़ा, अमेरिका ने उसकी बैंड बजा दी। उधर फिर भारत को सिक्किम पर छेड़ा, सिक्किम में उनके सैनिक पिट कर गए। और फिर उन्होंने भारत को अब छेड़ा है लद्दाख में, और लद्दाख में भारत पीछे हटने को तैयार नहीं, वो डोकलाम टू बन गया है। उसमें भी शी जिनपिंग को फेस सेविंग चाहिए वहाँ से, मतलब कि ये दिखाने के लिए लोगों को कि ना हमारी हार हुई ना जीत हुई है, लेकिन वहाँ भारत ने फंसा लिया है एक तरीके से चीन को पूरी तरीके से। उधर वियतनाम और ये छोटे छोटे देश भी चीन पर पिल पड़े हैं, अमेरिका अलग से प्रेशर बनाए हुए है, और हांगकांग पर पूरी दुनिया जो मतलब कि कुछ लोग, कुछ देश अभी भी चीन, अब से पंद्रह दिन पहले चीन के साथ थे, हांगकांग का जिन बोतल से बाहर निकाल कर अब पूरी दुनिया के जितने भी डेमोक्रेटिक देश हैं वो सब उनके खिलाफ खड़े हैं। जो रूस काफ़ी हद तक बढ़ चढ़कर साथ दे रहा था चीन का, आज वो भी तटस्थ हो गया है, यानी कि न तो पश्चिमी देशों की तरफ है ना ही चीन की तरफ है, वो भी अलग अलग होता दिख रहा है, ना ही कुछ उसने खास बयान दिए हैं। तो शी जिनपिंग ऐसा कर क्यों रहे हैं? दरअसल एक यूनिवर्सिटी थी वहाँ पर, बहुत ही बड़ी यूनिवर्सिटी है, उसमें वो उन्होंने बयान दिया कि जी मतलब कि जो बड़े बड़े डिसीजन लिए जाते हैं, बड़े बड़े जो एक तरीके से विनाशकारी चीज़ें होती हैं उनके बाद ही लिए जाते हैं। और ये दरअसल उन्होंने कहा क्यों? क्योंकि उन्हें चाहिए अपनी फेस सेविंग। इस समय उनकी, आप सोच रहे होंगे कि शी जिनपिंग के लिए दुनिया भर में ही माहौल खड़ा हो रहा है उनके खिलाफ, ऐसा नहीं है, उनके देश में उनकी हालत ख़राब हुई है। आपको बता दूं कि जब कोरोना वायरस क्राइसिस खत्म हुआ और लोगों को लॉकडाउन मतलब कि कुछ छूट दी गई है, फिर उससे पहले भी, तो वहाँ पर एक हैशटैग चला था, we want freedom of speech, यानी हमें बोलने की आज़ादी चाहिए। सोचिए चीन, कम्युनिस्ट चाइना में इस तरह की चीज़ें हों तो ये बड़ी बात है। और शी जिनपिंग से उनके अंदरूनी मतलब कि जो कम्युनिस्ट पार्टी के लोग हैं वो भी खुश नहीं है। और कहा जा रहा है कि बहुत से लोग जो पोलित ब्यूरो में है, जो ये तय करता है कि चीन का प्रेसिडेंट कौन होगा, उसमें भी बहुत से लोग उनसे नाखुश बताए जाए। तो शी जिनपिंग अपनी अथॉरिटी मनवाने के लिए, अपनी एक तरीके से डोमिनेंस कायम करने के लिए, अपने लोगों में अपने प्रति विश्वास जताने के लिए उन्होंने जितना भी स्वांग रचा था भाई भारत के साथ एक तरीके से अग्रेशन से, यानी कि अपने लोगों को दिखाना कि चीन बहुत शक्तिशाली है मेरे अंडर, ये करने का स्वांग रचा। फिर दक्षिण चीन सागर में उन्होंने जो ताइवान का प्रतास आइलैंड था उसे हथियाने की कोशिश रची, लेकिन वहाँ पर अमेरिकी जो डिस्ट्रॉयर थे, विध्वंसक थे नेवी के, उन्होंने उसे नाकामयाब कर दिया। ऊपर से चीन पर एक खतरा अमेरिका ने और लाद दिया, बारह सौ नेवी कमांडो तैनात कर दिए। बारह सौ नेवी कमांडो मतलब कि कहीं अगर ऑपरेशन होता है ना बड़े से बड़े कंट्री के खिलाफ ही, तो बीस पच्चीस तीस कमांडो जाते हैं। अमेरिका ने बारह सौ डिप्लॉय कर दिए ऑस्ट्रेलिया के अंदर उनका बेस बनाकर।
तो यानी कि बहुत बुरी तरीके से यानी कि और खासकर ऑस्ट्रेलिया ने जो माहौल बनाया है, जी हाँ आपको पता होगा कि अब से एक महीने पहले चीन जिस स्ट्रेटजी पर था वो सबको बहुत अच्छी लग रही थी कि चीन ने वाकई में कमाल कर दिया, कैसे बिल्कुल पोलाइट था सभी देशों के साथ, सबकी मदद कर रहा था, वो वो स्ट्रेटजी सबसे बेस्ट बेस्ट थी। लेकिन कहा जाता है कि शी जिनपिंग ने जब से अपने हाथों में कमान ली है, दुनिया को एग्रेशन की जो पॉलिसी दिखानी शुरू की है, उसने चीन को दुनिया का मोस्ट हेटेड कंट्री बनाकर रख दिया है। और चीन की हालत तो आप सभी जानते ही हैं और उनके अं-, अंदर भी कहा जा रहा है कि ये जो कोरोना वायरस है ना, ये कम्युनिस्ट पार्टी को भी लेकर बैठ सकता है। और लेकिन शी जिनपिंग के लिए हालात और भी ख़राब होंगे, क्योंकि शी जिनपिंग जो रणनीति अपनाई है, जो खुद के लिए उन्होंने जो गड्ढा खोदा है, इसमें वो बहुत जल्दी गिरने वाले हैं, क्योंकि इस समय पूरी दुनिया चीन के खिलाफ खड़ी हो गई है, खास करके हांगकांग के मसले पर। और जो भारत के साथ उन्होंने किया, इसमें जो अमेरिका है वो भी एक तरीके से भारत का साझेदार बनकर सामने उभरा है। और जब भारत का नाम आ गया तो जो रूस उसका बढ़ चढ़ कर साथ दे रहा था वो भी अलग हो गया है। जी हाँ, क्योंकि आप जानते हैं कि रूस और जब भी चीन, भारत और चीन का जब भी कुछ मसला होता है तो रूस तटस्थ रहता है, यानी कि वो बीच में किसी के नहीं पड़ता, वो अलग हो जाता है। तो आने वाले समय में देखते हैं कि शी जिनपिंग क्या अपनी इसी रणनीति पर कायम रहते हैं या फिर वो एक महीने पहले वाली रणनीति पर जाते हैं, मतलब कि सभी देशों के साथ पोलाइट रहना, सभी के देशों की मदद करना। ये अमेरिका की रणनीति थी। जब भी अमेरिका कहीं फंसता है, जैसे कि वो इराक में युद्ध में फंसा, अफगानिस्तान में फंसा, तो फिर वो उन देशों के साथ पोलाइटली, मतलब कि बिल्कुल नरम शब्दों में बात करता था, उनकी मदद करता था, इसलिए अमेरिका बदनाम नहीं होता था। लेकिन ये तो उल्टा, मतलब कि आंखें दिखा रहे हैं उन्हीं देशों को जिनको इन्होंने नुकसान पहुंचाया, तो इसलिए ये ज़्यादा इतना हेटेड इन्हें फैला हुआ है। तो मेरे हिसाब से तो शी जिनपिंग को सब कुछ अपने विशेषज्ञों पर सौंप देना चाहिए। अगर खुद वो लीडर बनने की कोशिश करेंगे तो बहुत बुरे फंसेंगे। तो इस पर आपका क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें ऐसे ही बहुत सारे डिफेंस, Foreignpolicy और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you for watching video.